नमस्कार, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है India News के digital platform India news national पे और मैं हूं आशुकेश तिवारी। जैसा कि हम शुरू से ही बताते आ रहे थे आपको और एक्सपर्ट्स भी कह रहे थे कि बाहर मत निकलिए, वेकेशंस पे या फिर त्योहारों पे कम बाहर जाइए, अगर ज़रूरत पड़े तभी बाहर जाइए, वरना कोरोना वायरस का जो थर्ड वेव है वो ज़रूरत से यानी वक्त से पहले ही आ जाएगा, क्योंकि इसका आना तय था और अब ये आ भी चुका है। ऐसा लग रहा है कि अब ये कोविड का थर्ड वेव है और जो दिल्ली में तो इसकी स्थिति और भी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। आपको बता दें कि कोरोना वायरस के मामले दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं और ख़ासकर दिल्ली में इसके मामले और भी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं और जो संक्रमण दर है वो करीब करीब अभी 6% के आसपास है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही संक्रमण दर साढ़े चार प्रतिशत थी, जिसके बाद से येलो अलर्ट जारी किया गया था, लेकिन अब येलो अलर्ट के गाइडलाइंस के अनुसार, माफ़ कीजिएगा, रेड अलर्ट के गाइडलाइंस के अनुसार अगर संक्रमण दर 5% से ऊपर होती है लगातार 2 दिनों के लिए, तब रेड अलर्ट जारी कर दिया जाता है और पूरा का पूरा लॉकडाउन घोषित कर दिया जाता है पूरे शहर में। और अब लग रहा है कि लॉकडाउन जल्द ही दिल्ली में लग सकता है, क्योंकि दिल्ली में संक्रमण दर 6% के आसपास घूम रहा है और अगर ऐसा कल भी रहा और परसों भी रहा तो हमको लगता, हमें लग सकता है कि परसों शाम को अरविंद केजरीवाल आके बोले कि अब दिल्ली में रेड अलर्ट है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटों में 4000 से ज़्यादा मामले आए हैं और जो टेस्टिंग चल रही है, जो टेस्टिंग, अ, तीन, अ, आपको बता दें कि I L B S, L N J P, N C D C से जितने भी, एन सी डी सी में जितनी भी टेस्टिंग हो रही है, उसके जब, अ, उसको जब जांच के लिए भेजा जा रहा है तो इन, अ, इन, इन सभी जगहों से जितने भी जांच के लिए टेस्टिंग के लिए गए हैं उनमें से 86% जो लोग हैं वो पॉजिटिव आ रहे हैं और उसमें ओमिक्रॉन के केसेस और भी ज़्यादा हैं। लेकिन इन सभी चीज़ों में एक बात जो है वो सबसे अच्छी है कि जो संक्रमण दर है वो तो बढ़ रहा है, लेकिन, लेकिन लोग जो है उन्हें कम हॉस्पिटल्स में जाना पड़ रहा है। आपको बता दें कि सिर्फ 200 लोग ही हॉस्पिटल में भर्ती हैं, बाकी आप, आ, बाकी जो लोग हैं वो घर पे ही ठीक हो जा रहे हैं, नॉर्मल दवाई लेके ही ठीक हो जा रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है कि ओमिक्रॉन का संक्रमण दर तो ज़्यादा है, लेकिन इसके मुकाबले जो, आ, लोगों को जो, जो हमने देखा था सेकेंड वेव में कि जब लोग काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो जा रहे थे, वो सीरियसनेस अब नहीं है। बट फिर भी आप संक्रमण से बचे रहिए, क्योंकि ये ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि केसेस बढ़ेंगे तो धीरे-धीरे हॉस्पिटल में बेड्स भी बढ़ेंगे और जब लोग हॉस्पिटल में बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं खतरे की बात ये ज़रूर है और लॉकडाउन लगेगा तो सब कुछ ही खतरनाक हो सकता है। तो इस बात पे ज़-, ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें। अगर आपने वैक्सीन नहीं लिया है तो प्लीज़ जाके वैक्सीन ले लीजिए। अगर आपके बच्चे ने वैक्सीन नहीं लिया, वो अगर उसकी उम्र 15 साल से ज़्यादा है तो उन्हें भी प्लीज़ सजेस्ट कीजिए, क्योंकि बच्चों के लिए वैक्सीनेशन चालू कर दी गई है, उन्हें कोवैक्सीन लग रहा है तो उसके लिए भी रजिस्ट्रेशन कीजिए। आप दोनों जाके वैक्सीन लीजिए और सतर्क रहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रहेगा। आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में बताइए।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए India News National.